हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज से पहले स्टार्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, पिछली क्लास का एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं क्विकली। लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? किसी को याद है लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? चलो कोई बात नहीं। लास्ट क्लास में पढ़ा था हमने टेक्निक्स। सबसे पहले टेक्निक्स ऑफ Auditing, Auditing करते कैसे कैसे हैं यही पढ़ा था हमने। और हमने क्या पढ़ा था, type of audits, different different तरीके के ऑडिट होते हैं। ठीक है, एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या था इसमें। तो इसमें अपना पहला <coughs> हाँ, कैसे कैसे ऑडिट कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम नॉर्मली डॉक्यूमेंट चेक कर सकते हैं, कोई बिल्स हो गए, रजिस्टर हो गया, सेल्स की एंट्री हो गई, एम्प्लॉय का रजिस्टर हो गया। ठीक है, नॉर्मली तो हम डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक कर सकते हैं, सबसे बेसिक तरीका। दूसरा फिजिकल एग्जामिनेशन, किसी भी एसेट को, मशीनरी को हम जाके फिजिकली देख के आ सकते हैं। ठीक है, खुद फिजिकली जाके आंखों से देख के, छू के, समझ के हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि वो चीज़ एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं कर रही। करेक्ट। तीसरा <coughs> ऑब्जर्वेशन, जनरली जहाँ पे हमारा जाना इम्पॉसिबल होता है, कोई चीज़ को करना, ऑडिट करना, चेक करना इम्पॉसिबल हो जाता है, वहाँ पे हम अपने ऑब्जर्वेशन लगाते हैं। हमने कौन सा एग्जाम्पल लिया था? स्टॉक का। स्टॉक में भी हमने दो एग्जाम्पल लिए थे, एक तो माइनिंग का, जो माइनिंग होती है ना, कोल माइनिंग, कोयले की खदान में अंदर जाके, या फिर <coughs> सॉरी ऑयल माइनिंग, उतना नीचे जाके कैसे चेक करेगा कि भैया कौन सी मशीन चल रही है, तेल कैसे निकल रहा है, या फिर कोल माइनिंग में नीचे जाके कौन कौन सी मशीन से खुदाई हो रही है, ठीक है, कितने एम्प्लॉय काम कर रहे हैं। तो वहाँ पे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं मोटा मोटा कि हम इसमें कितना कितना क्या क्या होगा। स्टॉक अगर रखा हैगा तो हमने याद है हमने एक चीज़ आपको आ, हमने एग्जांपल लिया था केमिकल का, केमिकल फैक्ट्री का, कि जो मेन फैक्ट्री है उसके बाहर केमिकल बनने के बाद रोज़ के दस कैन रखी रहती हैं। ठीक है, लेकिन हमको मिल गई वहाँ पे बीस, तो हम अंदाज़ा ये लगाएंगे ना कि हमेशा तो दस ही पड़, दस पड़ी रहती हैं, एक दिन का प्रोडक्शन तो दस होता है, तो आज ज़्यादा कैसे हैं। तो ऐसे ऐसे करके हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं।
यही एग्जाम्पल दे रखा है आपकी बुक में, तो इसको इसी तरीके से ही लिखना है। कहीं आप लोग ये सोचोगे ये तो सर ने ऐसे बता दिया, नहीं, जो लिखा है मैंने वैसे ही डिस्कस किया है, ठीक है। थर्ड, इंक्वायरी एंड कंफर्मेशन। आप इंक्वायरी कर सकते हो, पूछताछ कर सकते हो एम्प्लॉय से, स्टाफ से, डायरेक्टर से, शेयर होल्डर से, ठीक है, कि क्या चीज़ जो भी आपको पूछना है, जहाँ पे भी आपको डाउट है। कन्फर्मेशंस ले सकते हो डेटर से, क्रेडिटर से, बैंक से, कि जो बैलेंस का कन्फर्मेशन होता है ना कि हमने साल में इतना सेल करा है इनको, ठीक है, तो इसका ये बताओ कि ये सेल्स का बैलेंस ठीक है या नहीं, ठीक है। लास्ट है कंप्यूटेशन। हम सारी कैलकुलेशन भी चेक करेंगे, टोटलिंग सही की है, टैक्स का फॉर्मूला सही निकाला है, रेट सही लिया है कि नहीं लिया, जो कैलकुलेशन वाला पार्ट है ना, हम वो भी चेक करेंगे। तो ये सारी टेक्निक्स हुई जिन टेक्निक्स के थ्रू हम ऑडिट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या था, हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था ये सारी ऑडिट्स। एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं जल्दी जल्दी, छोटे छोटे पॉइंट्स के आ, आ, समझ के, छोटे छोटे पॉइंट में। स्टैट्यूटरी ऑडिट क्या होता है, जो किसी एक्ट, किसी धारा में कंपलसरी किया गया हो ऑडिट करना। जैसे कंपनी एक्ट में कंपनी को ऑडिट करवाना कंपलसरी है। Second, private audit. Private audit में क्या होता है कि ऑडिट करवाना कंपलसरी नहीं होता। जैसे आपने अपने नाम से कोई दुकान खोली हुई है, चला रहे हो, तो आप अपनी ऑडिट खुद भी करवा सकते हो किसी सीए के द्वारा। थर्ड, गवर्नमेंट ऑडिट। गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उनका भी ऑडिट होता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट के जो ऑडिट होते हैं उसमें कुछ नॉर्म्स, कुछ तरीके अलग होते हैं जो auditor अपने तरीके से उसके ऑडिट करता है, बेस्ड ऑन उस गवर्नमेंट पे क्या क्या चीज़ें अप्लाई होती हैं, क्या क्या नहीं, वो सब ध्यान रखते हुए। मेनली जो गवर्नमेंट सरकारी दफ्तर होते हैं उनके ऑडिट होते हैं, जैसे एल आई सी भी हो गया, एल आई सी हो गया, भेल, सेल, ये कंपनी है ना गवर्नमेंट की, और क्या हो गया, रेलवे हो गया, ठीक है, ऐसे बहुत सारी जो गवर्नमेंट के काम है उनका ऑडिट करना। दूसरा है बेस्ड ऑन ऑब्जेक्टिव। अब इसमें क्या है, इसमें जो एंटिटी है वो ही अलग अलग है, उनका ऑडिट हो रहा है। अब यहाँ पे किसी भी एक एंटिटी का, चाहे वो कंपनी हो, फर्म हो, इंडिविजुअल हो, उनके कितने तरीके के ऑडिट हो सकते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव कितने तरीके का ऑडिट हो सकते हैं वो है। इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल ऑडिट, नॉर्मल जो ऑडिट हम करते हैं जनरली, फाइनेंशियल ऑडिट वही P and L, balance sheet वगैरह, जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ना ऑडिट का, सबसे basic concept independent financial audit जो हमने पहले दिन पढ़ा था, इंडिपेंडेंट यानी विदाउट किसी के बहकावे में आए हुए या फिर किसी के भी बायस में आए हुए ऑडिट करना, इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल ऑडिट यानी फाइनेंस का ऑडिट करना, सिंपल सा पॉइंट ये है इसका, ठीक है, पैसों का ऑडिट करना।
दूसरा इंटरनल ऑडिट। इंटरनल ऑडिट क्या होता है? इंटरनल ऑडिट ऑडिट वो होता है कि कंपनी अपने खुद की, कंपनी के अंदर जो सिस्टम चल रहे हैं, जो प्रोसेस चल रहा है, जो काम चल रहे हैं, जो ऑफिस ऑफिसेस हैं, जो डिपार्टमेंट हैं, उनका ऑडिट करवाती है। इसमें सबसे मेन पॉइंट यही हमने जाना था कि ये ऑडिट कोई सीए भी कर सकता है, कोई कंपनी का एम्प्लॉय भी कर सकता है, वो सीए हो चाहे ना हो, ये मेन पॉइंट था। यानी कंपनी खुद ऑडिट करवाती है अपने ही दायरे में। मैनेजमेंट, कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं ना, मैनेजर होते हैं, वो करवाते हैं कि एक बार देखो यार ऑडिटर साहब आके हमारे ऑर्गेनाइजेशन में सब सही चल रहा है कि नहीं चल रहा। तीसरा कॉस्ट ऑडिट। कॉस्ट ऑडिट जो आप कॉस्टिंग में पढ़ते हो, ठीक है, किसी भी प्रोडक्ट की कॉस्ट निकालना, फैक्ट्री में कितने का माल बना, कितने का बिका, कितने का बिकना चाहिए था, प्रॉफिट मार्जिन, वो सब जो बेसिक चीज़ें होती है ना, वो कंपनी कॉस्ट ऑडिट में आती हैं as per section 148 of company act 2013। तीसरा management audit. Management audit similar to internal audit, बस इंटरनल ऑडिट में थोड़ी ज़्यादा चीज़ें आ जाती हैं। मैनेजमेंट ऑडिट में क्या जाता है कि मैनेजमेंट यानी जो मैनेजर्स वगैरह हैं जो कंपनी को चला रहे हैं, तो वो जो चलाने का उनका तरीका है, कहीं वो तो कहीं तो उसमें तो कोई घपला नहीं है, ठीक है। तीस चौथा टैक्स ऑडिट। टैक्स ऑडिट में हमने क्या पढ़ा था? टैक्स ऑडिट भी as per companies act, company act कह रहा हूँ, I am sorry, as per income tax act 1961 में कुछ कंपनियों को, कुछ एंटिटीज़ को कंपलसरी होता है, कुछ लिमिट्स होती हैं, दो करोड़, पाँच करोड़, दस करोड़, ठीक है। मैं मोटा मोटा बता रहा हूँ, वो आप टैक्स में सीखोगे जब टैक्स पढ़ोगे। 44 ए बी सेक्शन होगा, उसके तहत कुछ लोगों को ऑडिट कराना पड़ता है, तो ये वो वाला टाइप का ऑडिट है जो इनकम टैक्स के दायरे में आता है, ठीक है। लास्ट है स्पेशल ऑडिट। स्पेशल ऑडिट में क्या होता है कि जब गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर कोई ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल माने कोई कोर्ट ऑर्डर दे दे कि इस एंटिटी का, इस कंपनी का जरूर एक बार स्पेशल ऑडिट करके देखो। एक तो ऑडिट हुआ होगा, किसी सीए ने करा होगा, ठीक है, चाहे वो स्टैट्यूटरी हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट हो, या इनमें से कोई और ऑडिट तो हो सकता हुआ हो पहले से, लेकिन गवर्नमेंट को ये लग रहा है कि यार इसने ना कुछ गलतियां की हैं जिसकी वजह से लोगों का नुकसान हो रहा है, ठीक है। जैसे अभी पेटीएम का ऑडिट करवाया था, तो वो स्पेशल ऑडिट करवाए करवाने के लिए अपील गई है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसका स्पेशल ऑडिट करवा रही है। उस स्पेशल ऑडिट के बाद पता चला कि उसने क्या क्या गड़बड़ियाँ की हैं। नेक्स्ट है टाइम के बेस पे ऑडिट कैसे कैसे हो सकता है। एक तो होता है कॉन्टिन्यूस ऑडिट जो पूरे साल चलता है, वो चाहे हफ्ते में एक बार हो, एक दिन में एक बार हो, महीने में एक दिन हो, क्वार्टरली हो, कैसे भी हो सकता है। दूसरा है एनुअल ऑडिट, एनुअल और फाइनल ऑडिट जो साल ख़त्म होने पर होता है ना, जनरली जो कंपनी का ऑडिट होता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च का जो ऑडिट होता है वो तीस सितंबर, अगली तीस सितंबर तक हमें कंप्लीट करना होता है। यानी पूरे साल का टोटल ऑडिट जो होता है वो होता है फाइनल ऑडिट बोल दो या फिर एनुअल ऑडिट बोल दो। एनुअल मतलब समझ गए, पूरा साल एनुअल।
इंटेरिम ऑडिट, इंटेरिम ऑडिट ये होता है कि उसी साल में उसी साल का ऑडिट, अभी साल ख़त्म नहीं हुआ, इसमें क्या होता है साल ख़त्म होने के बाद अगले छः महीने में ऑडिट करना होता है। इसमें क्या है, उसी साल के अंदर ही ऑडिट कर रहे हैं हम, उसी साल का नौ महीने के बेस पे, तीन महीने के बेस पे, चार महीने के बेस पे, ठीक है। इसका हमने एग्जाम्पल भी समझा था। ये देखो फुल ऑडिट होता है तीस सितंबर को, तो इसमें हमने कहा था कि उसी साल में हम ऑडिट कर रहे हैं किसी फाइनेंशियल ईयर में, तो उसी फाइनेंशियल ईयर के बीच में ही रह के ऑडिट कर रहे हैं, इसी फाइनेंशियल ईयर में किसी भी डेट को हमने ऑडिट कर दिया। तीसरा, sorry last, scope based classification. अब कंपनी ने यानी क्लाइंट ने हमें कितना स्कोप दिया ऑडिट करने का, क्या उसने हमें सारा का सारा काम दिया करने को, तो वो हो गया कंप्लीट ऑडिट। सारा एरिया देखने हैं, सेल्स भी देखना है, परचेज भी देखना है, मैनेजमेंट का ऑडिट भी देखना है, उनके प्रोसेस भी देखने हैं, प्रोडक्शन भी देखना है, IT भी देखना है, एचआर भी देखना है, फाइनेंस अकाउंट्स भी देखना है, सब कुछ देखना है, तो कंप्लीट ऑडिट। पार्शियल ऑडिट, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ का ऑडिट करवा लिया उन्होंने, उन्होंने सिर्फ सेल्स सेल्स का ऑडिट करवा लिया जी, उन्होंने सिर्फ परचेज परचेज का करवा लिया ऑडिट, या सिर्फ और सिर्फ फिक्स एसेट्स का ऑडिट करवा लिया, तो किसी एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का ऑडिट। डिटेल्ड ऑडिट क्या पढ़ा था हमने? डिटेल्ड ऑडिट का मतलब है हंड्रेड परसेंट ऑडिट, यानी एक एक बिल को चेक करना, हर डिपार्टमेंट के अंदर भी हर डिपार्टमेंट का एक एक ट्रांजैक्शन चेक करना, वो हो गया डिटेल्ड ऑडिट, ठीक है। ये हमने सारी चीज़ें पढ़ी थी, इनके डिफरेंसेस भी हमने पढ़े थे, वो आपने देख लिया होगा, कोई मुश्किल नहीं है, तो उसे रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। परसुएसिव एंड कंक्लूसिव एविडेंस हमने कई बार पढ़ लिया है, ठीक है। तो आ, बेसिक ऑफ Auditing का, बेसिक ऑफ Auditing का हमारे पास लास्ट टॉपिक रह गया था, हम्म, ठीक है, आई थिंक अब पूरा आ रहा है स्क्रीन पे, ओके ओके। सो ये एक most, one of the most important point है ये। आप यहाँ पे डबल स्टार लगा लो, डबल स्टार या फिर ट्रिपल स्टार, जो भी आपको लग-, लिखना है, ठीक है। अब इसको क्या है ना, लोग समझने में बहुत गलतियाँ करते हैं। ये आज, आज की क्लास यहाँ से स्टार्ट है। इसको समझने में लोग सच में बहुत ही गलतियाँ करते हैं, लिख, क्योंकि जो लिखे हुई जो लैंग्वेज है ना, वो थोड़ी डिफरेंट लगती है बच्चों को समझते टाइम। और लोगों को मैंने देखा है, कुछ बच्चों से बात भी की थी, तो उनकी जो समझ है उस, वो समझ सही नहीं है। टॉपिक में एक छोटा सा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट ऐसा पॉइंट है जो लोग मिस कर जाते हैं और गलत लिख देते हैं पेपर में। वो किस्मत अच्छी है कि उन्होंने मेन पैराग्राफ पहले लिख दिया और चेकर ने वहाँ नहीं देखा, that's a different thing, but otherwise इसकी लोगों को अंडरस्टैंडिंग पूरी तरह नहीं होती। तो इसका ना एक बार हम थोड़ा सा समझ लेते हैं विस्तार में हुआ क्या था।
एक मान लीजिए कंपनी है, ठीक है, यहाँ पर है, इसने ऑडिट करवाया। किससे ऑडिट करवाया? मान लीजिए ऑडिट फर्म का नाम है एबीसी एंड एसोसिएट एसोसिएट्स, ये एक सीए फर्म का नाम है, ठीक है। अब हुआ क्या, कंपनी ने ऑडिट करवाया इस कंपनी, इससे एबीसी एसोसिएट से। कंपनी का भी नाम हम कुछ रख लेते हैं, मान लीजिए जेड लिमिटेड, ये कंपनी का नाम है मान लीजिए, ठीक है। अभी हम एग्जैक्ट एग्जांपल पढ़ेंगे, इसका कंटेंट भी पढ़ेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। इसका सेपरेट एक क्वेश्चन आता है कई बार कि देखो मैं एक बार दिखाई देता हूँ दोबारा। An auditor is watchdog not a bloodhound. Bloodhound बोल लो, कुछ लोग हुंड भी बोलते हैं, ठीक है। आ, वही आया ना, ब्रिटिश और अमेरिकन एक्सेंट में डिफरेंस है, तो हम इसको हाउंड बोलेंगे फिलहाल अपनी क्लास में। तो ऑडिटर एक watchdog होता है, ना कि ब्लड हाउंड। ब्लड हाउंड मतलब, हाउंड मतलब शिकारी, वो शिकारी कुत्ता नहीं होता, सिर्फ देखने वाला कुत्ता होता है। लिटरल मीनिंग इसका ये है। अब इसको समझते हैं कि ऐसा कैसे है। तो क्या हुआ था ना, एक केस हुआ था जिसमें ना कंपनी ने ऑडिट करवाया एबीसी एसोसिएट से। अब हुआ क्या, एबीसी एसोसिएट ने ऑडिट कर दिया, ठीक है। अब ऑडिट में एक गलती क्या हो गई कि जो आपकी बैलेंस शीट होती है, बैलेंस शीट ही होती है, balance sheet trading P and L, sorry balance sheet कह रहा हूँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, यहाँ पे आता है आपका बाय क्लोजिंग स्टॉक। ये क्लोजिंग स्टॉक ना बढ़ा हुआ दिखा दिया। अब क्लोजिंग स्टॉक बढ़ा हुआ होगा तो यहाँ पे जो जीपी है, ग्रॉस प्रॉफिट है, वो भी, वो भी इंक्रीज, इंक्रीज अमाउंट में आएगा, ज़्यादा अमाउंट में आएगा, ग्रॉस प्रॉफिट है। फिर उसके बाद यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी, नेट प्रॉफिट भी आपका बढ़ा हुआ आएगा। तो क्या हुआ ना, मैनेजमेंट ने क्या कर रखा था ना, स्टॉक कंपनी में एक गड़बड़ी हो रखी थी कि स्टॉक बढ़ा हुआ आ रखा था, बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ आ गया। और ऑडिटर ने क्या किया, ऑडिटर ने क्या करता है, उसके पास तो जो सेल्स रजिस्टर आया, स्टॉक रजिस्टर आया, स्टॉक में हाँ भाई इतना माल आया हुआ है, इतना गया है, इतना सेल हुआ है, इतना परचेज हुआ है, सब कुछ उस रजिस्टर में था। <clears throat> तो अब ऑडिटर ने क्या करा, वो रजिस्टर चेक किया, उसे सब कुछ ठीक लगा। जो उसे क्लाइंट ने रजिस्टर दिया स्टॉक का, क्रेडिट, क्रेडिटर के डिटेल, डेटर के डिटेल, तो ऑडिटर ने वो सारी डिटेल से चेक किया तो उसे सब कुछ ठीक लगा।
ठीक है। अब हुआ क्या, बाद में पता चला, नहीं पहले पूरी बात सुनो, इसके पहले क्या हुआ, अब ये प्रॉफिट बढ़ गया, प्रॉफिट बढ़ गया तो कंपनी ने डिविडेंड भी ज़्यादा दे दिया। अब देखो डिविडेंड कैसे ज़्यादा दे दिया, यहाँ पर जगह है। अब बैलेंस शीट है, सॉरी एक बार ऐसे समझ लेते हैं। इस प्रॉफिट पे डिविडेंड दिया, मान लो प्रॉफिट आ रहा था आपका दस लाख, दस लाख के हिसाब से उन्होंने डिविडेंड दिया। अब होता क्या है, डिविडेंड दिया जाता है प्रॉफिट से पहले ट्रांसफ़र होता है रिजर्व में, बैलेंस शीट के रिजर्व में। मान लो बैलेंस शीट अगर हम ऐसे बनाते हैं तो यहाँ पे होता है ना शेयर कैपिटल रिजर्व, तो पहले प्रॉफिट यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र होता है, फिर यहाँ से डिविडेंड बांटा जाता है, ठीक है, फिर ये बैलेंस अमाउंट आता है। अब हुआ क्या, प्रॉफिट तो एक्चुअल में था ही नहीं, जेब में तो इतना पैसा था ही नहीं। क्यों? क्योंकि आपने स्टॉक गलती से ज़्यादा दिखा दिया था, ये तो गलती से बढ़ा हुआ प्रॉफिट है। अब गलती से बढ़ा हुआ प्रॉफिट पे क्या करा कंपनी ने, भाई डिविडेंड बांट दिया। जब डिविडेंड बांटने का टाइम आया तो कंपनी ने देखा कि यार हमारे पास तो पैसा है ही नहीं, तो कंपनी ने क्या करा, अपना रिजर्व शेयर कैपिटल, जो बहुत सारे आइटम होते हैं ना, आ, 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 कहाँ गया कैपिटल, शेयर कैपिटल रिजर्व आपका होता है एक, आ, क्या बोलते हैं उसको, शेयर प्रीमियम, और कुछ होते हैं स्पेशल रिजर्व होते हैं, बहुत सारे एक अलग रिजर्व बनाए जाते हैं छोटे छोटे। अब कंपनी के पास ये एक्चुअल में नहीं था, तो कंपनी को क्या करना पड़ा, कंपनी को ना इनमें से इनमें से मिला जुला के लोगों को डिविडेंड बांटना पड़ गया, ठीक है। तो अब कंपनी ने क्या किया, कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं था एक्चुअल में, लेकिन कंपनी ने कहा कि भाई मेरे को इतना प्रॉफिट दिख रहा है, तो इसके हिसाब से उसने डिविडेंड बांट दिया। अब डिविडेंड जब बांटने का टाइम आया तो उसके पास एक्चुअल में तो पैसा था ही नहीं, उसने क्या करा, अपना शेयर कैपिटल से रिजर्व से इनमें से निकाल के प्रॉफिट बांटा, सॉरी डिविडेंड बांटा अपने शेयर होल्डर को। अब जब बाद में कंपनी ने फिर से सब चीज़ें चेक की तो कंपनी ने क्या कहा कि भाई हमने तो ऑडिट करवाया था, किन से भैया, एबीसी एसोसिएट से, यानी कि ये जो गलत प्रॉफिट बढ़ा हुआ दिखा है ये एबीसी एसोसिएट ने चेक ही नहीं करा ढंग से, ठीक है। तो ये गलती हमारी नहीं है, ये जो लॉस हुआ है ये इसकी वजह से हुआ है, ये कंपनी ने कहा। और कंपनी ने <coughs> ये कहते हुए किसको कौन आ, किसको कहा, कोर्ट में। कोर्ट में जाके क्या बोला कंपनी ने कि भैया ये इसकी गलती थी जिसकी वजह से मुझे लॉस हुआ, इसकी गलती थी। ठीक है, अब कोर्ट में केस चल रहा है, तो कोर्ट ने क्या करा, ये सब कुछ चीज़ें सुनी, तब कोर्ट ने ये बोला कि नहीं सर, गलती ऑडिटर की नहीं है, ऑडिटर सिर्फ एक watchdog है, ना कि ब्लड हाउंड है। मतलब ऑडिटर का काम है सिर्फ चीज़ों को देखना, ऑब्जर्व करना, ना कि खुद जाके घूम घूम के चीज़ों को खोदना, शिकार ढूंढना। शिकारी कुत्ते की तरह ये नहीं कि जंगल में जाएगा, ढूंढेगा, खोजेगा, ज़बरदस्ती किसी को पकड़ेगा कि तू ये वाला डॉक्यूमेंट भी निकाल, तू ये वाला भी निकाल, खुद जाके डिटेक्टिव की तरह घुस घुस के चीज़ों को देखेगा, कैमरा लगाएगा। नहीं, ऑडिटर का काम है कि जितनी चीज़ आप उसको दोगे, जो बुक्स ऑफ अकाउंट जो होगा, जो उसे दिख रहा होगा, उसमें जो डाउट होगा वो वो पूछेगा। यानी जो मैनेजमेंट उसे बुक्स, किताबें, फाइनेंशियल अकाउंट जो देगा, उसी को ऑडिटर देखेगा, उसके बेस पे वो डिसाइड करेगा। ठीक है, इसीलिए ऑडिटर ओपिनियन देता है ट्रू एंड फेयर। ऑडिटर कभी भी सर्टिफाई नहीं करता, ये चीज़ ध्यान रखना। सिर्फ वो क्या करता है, ओपिनियन देता है कि ट्रू एंड फेयर, कि सब कुछ ठीक ठाक है। ठीक है, वो कभी सर्टिफाई नहीं करता। सर्टिफाई करने का मतलब ये होता है कि वो ये कह रहा है ऑडिटर कि सब कुछ ठीक है, एकदम एक एक चीज़ परफेक्ट है। जब ऑडिटर कभी सर्टिफाई करेगा, उस समय कोई गलती निकली कंपनी के अकाउंट्स में, तब ऑडिटर को, इस ऑडिटर के ऊपर पेनल्टी लग सकती है। लेकिन एक ऑडिट के केस में जहां उसने ओपिनियन दिया है, वहां ये माना जाएगा कि वो सिर्फ एक watchdog है, सिर्फ वो चीज़ों को देखेगा जो आपने उसे दी हैं, उसको चेक करेगा, उसमें डाउट लगता है तो वो आगे डाउट पूछेगा मैनेजमेंट से। ठीक है, तो ये चीज़ कोर्ट ने बोली कि वो एक, जब ये केस गया कोर्ट के पास, watchdog है ना कि ब्लड हाउंड। ब्लड हाउंड यानी शिकारी, वो शिकारी नहीं है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। अब इसमें बच्चे कहाँ गलती कर जाते हैं कि सर फिर फिर तो ऑडिट कराने का मतलब ही नहीं हुआ है ना, जब गलती नहीं पकड़ पा रहा ऑडिटर तो ऑडिटर का कराने, ऑडिट कराने का मतलब ही नहीं हुआ। नहीं दोस्त, होता क्या है कि जो कंपनी डॉक्यूमेंट इसे देगी हंड्रेड परसेंट, तो ये <coughs> कोई भी ऑडिटर नहीं कह सकता कि सब कुछ हंड्रेड परसेंट ठीक है। क्यों? कंपनी ने खुद ही चीज़ों को ऐसे बना रखा है। कंपनी का मान लो जो मेन मैनेजर है, जो मेन मैनेजर है या सीएफओ है, सीएफओ है जो मैनेजर है, वो इतना तेज तर्रार है, उसने पहले से ही सारे डॉक्यूमेंट सही से तरीके से बना रखे हैं, आप उसे फाइंड ही नहीं कर सकते हो गलतियाँ। तो हो सकता है ना ये चीज़ पॉसिबिलिटी हो, तो इसीलिए ऑडिटर कभी हंड्रेड परसेंट चेक नहीं कर सकता, हंड्रेड परसेंट सर्टिफाई नहीं कर सकता, वो सिर्फ ओपिनियन देता है ट्रू एंड फेयर की फाइनेंशियल अकाउंट्स के ऊपर, ठीक है। उसको क्या कर, जो उसके सामने डॉक्यूमेंट्स आते हैं, बुक्स आती हैं, डिटेल्स आती हैं, उनको वो देखता है, उसमें उसे कहीं डाउट लगता है, गड़बड़ लगती है, तब वो जाके उसे पूछता है कि हाँ आप मैनेजमेंट ये बताओ कि ये चीज़ सही है या गलत। तब मैनेजमेंट बोलते हैं कि हाँ सर ये तो कुछ गलती हो गई, या फिर नहीं सर ये ना ऐसे ऐसे ठीक है, आपको बस गलत दिख रहा है, ठीक है। ये होता है प्रोसेस। आई होप आप समझ में सबको आ गया होगा। अब इसका मैं पढ़ भी लेते हैं एक बार। ये स्टेटमेंट थी जज Lopes in case of Kingston, ये केस का नाम है, जो केस, ये जो भी केस कोर्ट के पास गया था ना, उस केस के नाम होते हैं। अगर ये केस आप याद रख पाओ तो वेल एंड गुड है, नहीं रख पाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखो इस केस में क्या हुआ था, ऑडिटर ने वैल्यूएशन जो की थी स्टॉक की, आ, मतलब जो स्टॉक की वैल्यूएशन ना वो मैनेजर वगैरह ने कहीं ना कहीं ओवरस्टेट यानी ज़्यादा दिखा रखी थी। जो हमने एग्जाम्पल पढ़ा ना वो यही था, ज़्यादा दिखा रखी थी, उस उसकी वजह से उनको क्या करनी पड़ गई, ज़्यादा पेमेंट करनी पड़ गई। स्टॉक ज़्यादा हुआ तो प्रॉफिट बढ़ गया, प्रॉफिट बढ़ गया तो उनको डिविडेंड भी ज़्यादा देना है, तो उनको क्या पता पेमेंट ऑफ डिविडेंड क्या करना पड़ा कैपिटल में से। अब कैपिटल में क्या क्या आता है, कैपिटल में देखो आपका शेयर कैपिटल भी आता है, आपका शेयर प्रीमियम प्रीमियम भी आता है, और जब भी आप फंड बनाते हैं ना कुछ रिवैल्यूएशन रिजर्व वगैरह, ठीक है, रिवैल्यूएशन रिजर्व, ये लिख लेना, आपको लिखना है, अदरवाइज लिखने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब उसको इस केस में स्टॉक की वैल्यूएशन ज़्यादा होगी, ओवर स्टेट हो गई, जिसकी वजह से पेमेंट करनी पड़ गई डिविडेंड की कैपिटल में से। तो इस पे क्या किया ऑडिटर, अब इसमें ऑडिटर की कोई गलती नहीं है, ऑडिटर नेग्लिजेंट नहीं माना जाएगा, ये इस कोर्ट में डिसाइड हुआ, ठीक है। He is bound to believe, auditor क्या सोच के चलेगा कि भैया जो मुझे बुक्स दी हैं, प्रोवाइडेड टू हिम, जो मुझे बुक्स मिली हैं वो सही होंगी, अपने पूरे मैनेजमेंट के थ्रू जो बुक्स बनाई गई हैं वो एक तरह से सही होंगी, अनटिल एंड अनलेस मुझे डाउट ना आ जाए। अब उसने सारे किताबें, सारे स्टॉक रजिस्टर बनाए ही इस तरीके से थे कि उसमें आप गलती निकाल ही नहीं सकते हो, जब मैनेजमेंट ही इंक्लूड हो गया, अब एक एम्प्लॉय ने गलती की तो वो तो आपने पकड़ ली, लेकिन अगर मैनेजमेंट ही इंक्लूड हो गया, बड़े लोग सारे ही ऊपर से नीचे तक सभी मिले हुए हैं, तो गलती कैसे पकड़ोगे आप? ठीक है, तो ऑडिटर, तो कोर्ट ने क्या डिसाइड किया कि auditor is not bound to be detective. Auditor detective की तरह नहीं होता। जैसे डिटेक्टिव क्या करता है, डिटेक्टिव ये थोड़ी है कि डिटेक्टिव को जाके आप सारी चीज़ें दे देते हो। मान लो आपको किसी की डिटेक्टिव, आपने डिटेक्टिव हायर किया, आ, किसी भी, आ, जैसे आप टीवी शोज़ में देखते हो ना, वो डिटेक्टिव हायर करते हैं कि गलती निकालने के लिए, उसकी गलतियाँ ढूँढने के लिए, ठीक है, फ्रॉड है बंदा कि नहीं है, चोरी चकारी करा करता है कि नहीं है, सोना कहाँ छुपा है, ठीक है। तो उसमें डिटेक्टिव क्या करता है, छुप छुप के सारी चीज़ें देखता है, ढूंढता है, लोगों से पता करता है ज़बरदस्ती। लेकिन auditor क्या करता है, auditor क्या करता है कि auditor बोलता है कि मुझे ये चीज़ ला के दो, मैं इसको चेक करूँगा, मुझे ये चीज़ ला के दो, मैं इसको चेक करूँगा, एज पर कंपनी एक्ट आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए हैं वो मुझे दो, मैं इसे चेक करूँगा। auditor <coughs> पीठ पीछे तो नहीं जाता कहीं पे कि फ़ोन कर दिया कि हाँ एम्प्लॉय को कि तू जो पाँच सौ रुपये ले लियो तो आ जा और मेरे को डॉक्यूमेंट दे के चले जा, नहीं ना। तो ये फ़र्क होता है। तो auditor एक डिटेक्टिव नहीं है, ठीक है। He is expected to play the role of watch dog. सिर्फ एक घर में के सामने जो बैठा हुआ हमारा पालतू डॉग है ना, उसकी तरह काम करेगा, ना कि वो फालतू में किसी को भी आते जाते काटता रहेगा। नहीं, वो सिर्फ देखेगा कि कौन सही है कौन गलत है, क्या सही है क्या गलत है, कौन सा ट्रांजैक्शन सही है कौन सा ट्रांजैक्शन गलत है, वो सिर्फ देखेगा और अपनी रिपोर्ट में जो ऑडिट रिपोर्ट होती है उसमें मेंशन कर देगा, ठीक है। He doesn't have any responsibility to detect anything by himself, ठीक है। तो इसीलिए बताया गया है, अब मतलब इसको देसी लैंग्वेज में अगर हम जानें तो यही है कि auditor एक बैठ के सिर्फ ऑब्जर्व करता है, देखता है चीज़ें सही हैं गलत, वो खुद जाके शिकारी शिकार नहीं करता, खुद जाके ढूंढता नहीं है जंगल में, ठीक है। ये तो लिटरल मीनिंग हो गया watchdog, watchdog और ब्लड हाउंड का, ठीक है। तो इसी चीज़ को अप्लाई करना है, बट यहाँ पे एक चीज़ गलती रह जाती है, इसका मतलब ये नहीं है कि auditor के सामने कोई चीज़ आ गई और उसे गलत लग रही है तो उसे चेक ना करे, नहीं, अगर ऐसा है तो उसके लिए पेनल्टी है, उसके लिए पेनल्टी है। दोबारा सुन लो ये पॉइंट, यहाँ ये, यहाँ पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं और उनके मन में डाउट हमेशा रह जाता है कि सर ये क्या कॉन्सेप्ट हुआ, auditor से तो चेक करवा लिया आपने, ठीक है, अब auditor चेक ही नहीं कर पाया तो उसकी भी तो गलती है ना सर, उससे पैसे लेने चाहिए। अब उससे तो आप कुछ ले नहीं रहे हो, उसकी तो कोई गलती नहीं मान ही नहीं रहे हो, वो तो खुश हो जाएगा कि चेक करने के बाद भी उसे कुछ नहीं करना। तो ऐसा नहीं है दोस्त। जस्ट अ सेकेंड, अगर ऐसा है कि ऑडिटर के सामने गलतियाँ निकली, उसने देखा और उसने रिपोर्ट नहीं किया, ठीक है, उसने वो गलतियाँ नहीं अपनी रिपोर्ट में दिखाई, गलतियाँ दिखने के बावजूद भी, <coughs> तो उस पर पेनल्टी लग सकती है। सर क्या ऐसा सच में होता है? हाँ जी होता है, बहुत से सीए फर्म इस चीज़ में भी फंसती हैं। <coughs> पैसा ले के अगर कोई चीज़ गलत कर रहा है तो वो भी फंस सकता है CA. As per companies act में भी, as per income tax act में भी पेनल्टी दी हुई है। ठीक है, तो I hope ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है। कोई डाउट होगा तो आप पूछ सकते हो इसमें। इसमें एक पॉइंट और रह गया, क्वेश्चन कैसे आता है कि an auditor is watchdog no and not a bloodhound, please explain. साथ में ये भी आ जाता है इसके, and quality of auditor, what are the quality of auditor. ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है, ये पूरा क्वेश्चन एक साथ बन के आ जाता है कभी। तो क्वालिटी ऑफ ऑडिटर में क्या ले सकते हो, ऑडिटर के, ऑडिटर के अंदर क्या क्वालिटी होनी चाहिए। फीचर ऑफ Auditing तो हमने पढ़ा था पहली क्लास में, ठीक है। अब ऑडिटर के अंदर क्या क्वालिटी होना चाहिए, सीधी सी बात है, मैंने क्या आपको बताया था कि ऑडिटर चेक तो करेगा, चेक करने के बाद उसे डाउट लगेगा तो, तो उसको पूछना उसकी जिम्मेदारी है ना, अगर उसने वो नहीं किया तो उसके ऊपर भी पेनल्टी लग सकती है, करेक्ट। तो ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ये नहीं कि कंपनी ने बोल दिया कि भाई ये चीज़ छोड़ दो यार प्लीज़, है ना, इसकी वजह से मुझे लॉस हो रहा है और मेरे से तो पाँच लाख रुपए ले ले, ठीक है। तो ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए पहली बात तो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ, ये भी आपको उस क्वेश्चन में साथ में लिखना है, क्वालिटीज ऑफ ऑडिटर। पहला ऑडिटर क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट, ठीक है। दूसरा, दूसरा ऑडिटर में क्या क्वालिटी होनी चाहिए कि ऑडिटर के अंदर इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सही से रीड कर सके, ताकि उसे पता चले गलतियाँ कहाँ हो सकती हैं। एबिलिटी टू रीड, ये मैंने सीए बुक से उठाया है, आपकी बुक में दे ही नहीं रखा है, दे रखा है तो बहुत ही वेग तरीके से, सही तरीके से नहीं दे रखा। आप ये पॉइंट लिखोगे इसमें आपको इसमें हंड्रेड परसेंट नंबर मिलेंगे। Ability to read financial statements, ठीक है, तीसरा और क्या होनी चाहिए सर क्वालिटी, बताइए, सोचो मन में। Knowledge of business. Sir knowledge of business क्यों होनी चाहिए, उसको क्या जरूरत है बिजनेस की नॉलेज होना? उसके पास अगर डॉक्यूमेंट्स हैं, सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट हैं, तो वो चेक कर ही लेगा। नहीं दोस्त, अगर नॉलेज होगी बिजनेस की तो उसे पता होगा कि इस बिजनेस में क्या चीज़ गलत हो सकती है और क्या चीज़ में ज़्यादा फ्रॉड होने के चांसेस हैं। अगर जैसा होता है ना, हम लोगों में कैसे सी एस में क्या होता है फील्ड में, जब हम जॉब पे जाते हैं या हम अपनी फर्म में काम करते हैं तो ये पूछते हैं ना क्या तूने इस वाले फील्ड में काम किया है कि नहीं किया। अगर उस फील्ड में काम किया होगा तो मुझे पता होगा कि उस बिजनेस में उस टाइप के फील्ड में कहाँ कहाँ गलतियाँ हो सकती हैं, कहाँ कहाँ फ्रॉड होते हैं, क्या क्या चीज़ें चेक करनी होती हैं। तो उसको उस बिजनेस की, मान लो कोई भी, कोई भी बिजनेस है, कोई भी इंडस्ट्री है, चाहे वो शूज़ इंडस्ट्री है, जूते बनाने वाली इंडस्ट्री है, मान लो मोबाइल इंडस्ट्री है, मान लो कोई सर्विस इंडस्ट्री है, इन सब का अगर जिस भी जो भी उसका क्लाइंट है उसको उसके बारे में पता होगा तभी तो आराम से ऑडिट कर पाएगा। ठीक है, तीसरा, तीसरा क्या लिखोगे आप, सोचो। हमने पढ़ा था बट शायद आपको याद नहीं होगा। नॉलेज ऑफ प्रिंसिपल या फिर लॉ एप्लीकेबल ऑन दी एंटिटी। अब उसे वो लॉज भी तो पता होना चाहिए जो उस एंटिटी पे लग रहे हैं। जैसे अगर वो कंपनी है तो कंपनी एक्ट पता होना चाहिए, अगर वो पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप के पार्टनरशिप एक्ट पढ़ा होना चाहिए, तभी तो मैं जान पाऊंगा ना कि भाई पार्टनरशिप एक्ट में क्या लिखा है और उसने उस हिसाब से सारे कंप्लायंसेस किए हैं कि नहीं किए। तो ये चीज़ें उस क्वेश्चन के साथ आती हैं, तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लेना। <laughs> ये लो, आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, ठीक है।